नीचे दिए गए बहुपद को द्विपदों के गुणनफल के रूप में लिखें। यहाँ पर हमें n गुणे n ऋण एक धन तीन गुणे n ऋण एक को द्विपदों के गुणनफल के रूप में लिखना है। और मैं चाहती हूँ कि मेरे ऐसा करने से पहले आप यहाँ पर रुकें और इसे खुद से करने की कोशिश करें। तो चलिए करते हैं इसे। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ इन पदों में n ऋण एक ये दोनों जगह पे मौजूद है। इसका मतलब है कि यहाँ n ऋण एक सार्व है इन दोनों पदों में, और क्योंकि ये सार्व है दोनों पदों में, इसलिए मैं n ऋण एक को यहाँ से बाहर निकाल सकती हूँ, या मैं कह सकती हूँ कि मैं n ऋण एक को अवितरित कर रही हूँ इन दोनों पदों में से। तो अगर मैंने n ऋण एक को बाहर निकाल लिया इन दोनों पदों में से, तो मेरे पास एक कोष्ठक बचेगा और इस कोष्ठक में मेरे पास वे चीजें बचेंगी जो n ऋण एक को बाहर निकालने के बाद हमारे पास इस बहुपद में बची हैं। तो चलिए देखते हैं क्या बचा है हमारे पास। अगर इस पद को हम देखें, हमने यहाँ से अगर n ऋण एक बाहर निकाल लिया तो हमारे पास ये n बचा हुआ है। यहाँ पे मैं इस n को यहाँ लिख दूंगी, ये मेरे कोष्ठक में आ जाएगा। इसके बाद अगर हम इस पद की बात करें तो यहाँ पर n ऋण एक निकालने के बाद हमारे पास तीन बचा हुआ है, तो मैं यहाँ पर धन तीन लिख दूंगी। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि n ऋण एक गुणे n धन तीन ये दो द्विपदों का गुणनफल है जो इस बहुपद को दिखाता है। और आप इसकी जांच भी कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए अगर आप n ऋण एक को बांट देंगे यहाँ पर n धन तीन में, तो आपको आपका ये बहुपद वापस मिल जाएगा। इसका मतलब है कि अगर मैं n ऋण एक में n का गुणा कर दूं तो मुझे मिलेगा n गुणे n ऋण एक, और यहाँ से अगर मैं n ऋण एक में तीन का गुणा कर दूं तो मुझे मिलेगा तीन गुणे n ऋण एक, जो हमारा यही बहुपद है। तो n गुणे n ऋण एक धन तीन गुणे n ऋण एक को हम दो द्विपदों के गुणनफल के रूप में n ऋण एक गुणे n धन तीन के रूप में लिख सकते हैं।